तो फिफ्थ क्वेश्चन में हमारे पास है एक्स स्क्वायर प्लस का x y plus y square equal to 100, ऐसा कुछ गिवन है। क्या? X square plus x y plus का वाई स्क्वायर इक्वल टू 100, ऐसा हमें गिवन है इसमें। तो अगर हम यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे डेरिवेटिव कर दें, क्या कर दें, डेरिवेटिव कर दें x square plus x y plus y square का, ठीक है, हर जगह जैसे अभी तक करें, एक्स डेरिवेटिव किसका करोगे, एक्स स्क्वायर का, प्लस डेरिवेटिव किसका करेंगे, एक्स वाई का, प्लस डेरिवेटिव किसका करेंगे, वाई स्क्वायर का, और किसके बराबर होगा, डेरिवेटिव ऑफ 100 का, डेरिवेटिव ऑफ 100, ठीक है। देख लो जरा, derivative of x square plus derivative of x y plus derivative of y square equal to derivative of 100, ठीक है। अच्छा जी, एक्स स्क्वायर का जो डेरिवेटिव होता है वो होता है टू एक्स। क्या होता है, एक्स स्क्वायर का जो डेरिवेटिव होता है वो कितना होता है, टू एक्स होता है, लिख दिया टू एक्स। अब एक्स और वाई में, इन दोनों में लगा दो प्रोडक्ट रूल। क्या लगा दो, प्रोडक्ट रूल लगा दो एक्स वाई में, तो एक्स बाहर आ जाएगा, डेरिवेटिव किसका होगा, डेरिवेटिव होगा वाई का, ठीक है, एक्स बाहर, डेरिवेटिव होगा वाई का, ठीक है, प्लस फिर वाई बाहर आएगा, डेरिवेटिव किसका होगा, एक्स का। चेक कर लो, मैंने इस वाले स्टेप में ये जो ब्रैकेट में लिखा है ना, ये इसके लिए लिखा है, फिर से देख लो, एक्स बाहर कर दिया, डेरिवेटिव कर दिया इस वाई का, प्लस फिर वाई बाहर कर दिया, डेरिवेटिव कर दिया एक्स का। क्लियर चल रहा है यहां तक, ठीक है। प्लस अब यहां पे देखो वाई स्क्वायर है ना, तो अब तो ये रट गया होगा ना, सर्कल मान लिया, तो वाई स्क्वायर का पहले टू वाई आएगा, फिर डी वाई डी एक्स बन जाएगा, और 100 एक कांस्टेंट टर्म है तो ये जीरो हो जाएगा। तो अब देखो two x plus x d y d x plus y, x का डेरिवेटिव कितना होता है, वन होता है, एक्स का डेरिवेटिव वन होता है, प्लस का two y d y d x equal to zero. अब देखो यहाँ पे डी वाई डी एक्स के टर्म क्या है, ये है और ये है, इनको एक साथ कर लो, x d y d x plus का two y d y d x equal to minus का टू एक्स माइनस का वाई, ये प्लस का टू एक्स चला गया माइनस में और ये प्लस का हो गया माइनस वाई, तो इसमें और इसमें डी वाई डी एक्स मिल जाएगा कॉमन। तो अगर डी वाई डी एक्स मिलेगा कॉमन तो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, एक्स प्लस का two y equal to minus का टू एक्स माइनस का वाई, तो डी वाई डी एक्स क्या हो गया, डी वाई डी एक्स हो गया minus two x minus y upon x plus का टू वाई, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ से इसमें ये आंसर आया, समझ में आया? तो इस तरीके से हो गया क्या, डी वाई डी एक्स आ गया माइनस का टू एक्स माइनस का वाई अपॉन एक्स प्लस का टू वाई। चेक कर लो इस चीज को, ठीक है।
और मैं भी देख लेता हूँ कि, और आप लोग देखो आप लोगों का ये आ गया कि नहीं, बुक में जो आंसर दे रखा है माइनस कॉमन ले रखा है, two x plus y x plus two y, ठीक है। अगर आप ये भी लिखोगे फुल मार्क्स ही मिलेंगे, कटेंगे नहीं बिल्कुल भी, ध्यान मत रखना, ठीक है। तो माइनस कॉमन ले लिए तो ये क्या बन गया, two x plus y upon x plus two y, चाहे वो लिख दो चाहे ये लिख दो, नंबर दोनों में ही पूरे मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं है कि कॉमन लिया माइनस नंबर काट दिए, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर।